Hi everyone, this is Garima and welcome to my channel little garden. आज मैं एक नई बेल आपके सामने जो लेकर आई हूँ वो है balloon vine, जिसमें आप देख सकते हैं ये बलून शेप के जो फल हैं वो लगे हुए रहते हैं। इन्हें कई तरह के और नामों से भी जाना जाता है, जिसमें से पफ इन लव भी एक इसका दूसरा नाम है। इसमें कई तरह की आयुर्वेदिक या जड़ी बूटी खूबी होती है जो आप चाहें तो पता कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं वो नहीं बताऊंगी, वरना लोग घर पे ही उसे यूज़ करने लगते हैं बिना किसी प्रिकॉशन के या डॉक्टर की सलाह लिए, जो कि ख़तरनाक भी हो सकता है। पर मुझे ये वाइन बहुत ज़्यादा इसलिए पसंद है क्योंकि इसकी पत्तियों का शेप मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, बहुत ही सुंदर सुंदर इसमें पत्तियाँ आती हैं, छोटे छोटे से वाइट कलर के फ्लावर्स आते हैं। वैसे यहाँ पे मॉर्निंग ग्लोरी का जो पौधा है, ये देखिए इसमें फूल भी आ रहे हैं। मॉर्निंग ग्लोरी का, मॉर्निंग ग्लोरी का पौधा इसके साथ यहाँ पे मिक्स है और कई तरह के और पौधे भी इसमें लगे हुए हैं। तो इसके बीच में ये जो balloon vine है, ये देखिए बिल्कुल अलग ही चार्म दे रहा है। छोटे छोटे वाइट कलर के फ्लावर्स जो अलग अलग तरह के जो कीड़े हैं पॉलिनेशन करने वाले, उनको अट्रैक्ट करते हैं। साथ ही ये बहुत ही पतली सी वाइन होती है जिस पे खूब सारे इस तरह के बलून शेप के फ्रूट्स लगे हुए होते हैं जो बहुत ही क्यूट दिखते हैं। अब इन्हें उगाने के लिए क्या करना है, बहुत ही इजी है। ऑलमोस्ट इंडिया में जो बलून वाइन्स हैं वो घास की तरह या वीड्स की तरह उगे हुए होते हैं, पर मैंने इन्हें इंटेंशनली लगा रखा है क्योंकि ये जो क्यूट से इसके फ्रूट हैं और ये छोटे छोटे से ये जो फ्लावर्स हैं, ये किसी चाइनीज़ कार्टून के खूबसूरत पौधे जैसे लगते हैं, तो इस कारण मैंने इसे उगा रखा है। तो इसे वेल ड्रेन सॉइल पसंद है। जिस भी आप सॉइल में उगाएं उसमें पानी रुकना नहीं चाहिए, वरना ये बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाते हैं। वैसे ये बहुत ही हार्डी प्लांट है, तो एक्सट्रीम समर्स को और एक्सट्रीम विंटर्स को भी ये बर्दाश्त कर सकते हैं, बस आपके यहाँ बर्फ़ नहीं गिरनी चाहिए। तो मॉडरेट टेम्परेचर में ये बहुत अच्छे उगते हैं और इन्हें बरसात बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो बरसात के मौसम में ये पौधे और खूब उगते हैं। और आपकी कोई बालकनी हो या आप अगर इसे ट्रेल्स में उगाएं, कुछ लोग ऐसे शेप बना के रखते हैं गेट्स वगैरह के ऊपर, तो उनके ऊपर अगर अगर आप उगा के रखेंगे तो ये प्लांट्स बहुत ही बढ़िया दिखाई देते हैं। फर्टिलाइज़र की बात करें तो ये इतने हार्डी प्लांट होते हैं कि इन्हें कभी भी फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन आप चाहें तो बिल्कुल गोबर खाद वगैरह दे सकते हैं। केमिकल फर्टिलाइज़र में मैंने देखा है कि इनके पत्ते पीले पड़ जाते हैं, तो मैं उसे यूज़ नहीं करती। आप चाहे तो ट्राई करके देख सकते हैं। बहुत सारे लिक्विड फर्टिलाइज़र आते हैं जिसे पानी में कम मात्रा में घोल कर आप इन पौधों को दे सकते हैं। अगेन मैं आपको पास से इनके फ्लावर्स दिखाती हूँ, कितने खूबसूरत से फ्लावर्स हैं इनके, देखिए।
इसके आसपास बहुत तितलियाँ आती हैं। और इसके अलावा इन पौधों की खास बात यह है कि इनकी केयर बिल्कुल नहीं करनी पड़ती। एक बार आप लगा के बिल्कुल छोड़ सकते हैं। साइड के फेंसिंग में या ऐसी जगहों पे जहाँ पे दूसरे पौधे नहीं लगते हैं, आप balloon vine वहाँ पे लगा सकते हैं। लेकिन इन्हें फुल सन की ज़रूरत होती है, छाँव में ये नहीं उग पाते। और जैसा कि आप इनके पतले पतले लंबे क्या कहना चाहिए, इन लताओं से समझ सकते हैं कि खूब धूप में ही ये लंबे लंबे बढ़ते हैं और पूरे देखिए कहाँ कहाँ तक फैल गए हैं। हाँ, आप चाहे तो इसे साइप्रस वाइन के साथ लगा सकते हैं, मॉर्निंग ग्लोरी के साथ लगा सकते हैं। ऑलमोस्ट किसी भी पौधे के साथ ये वेल एडजस्ट हो जाते हैं। मैंने इसे काफ़ी बड़े गमले में यहाँ पे लगा रखा है। आप देख सकते हैं लगभग दो फीट का, डेढ़ बाई वन का ऑलमोस्ट ये बॉक्स है जिस पे मैंने इसे लगा रखा है। तो आई थिंक आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। और इसके अलावा आपकी कोई क्वेरीज हो तो आप मुझे बता सकते हैं। इसके सीड्स भी आपको मेरे Instagram चैनल पे मिल जाएंगे। और इस प्लांट में ऐसा कुछ बहुत मेहनत भरा नहीं है उगाने का, लेकिन इसकी खूबसूरती जो है वो बेइंतहाशा मुझे लगती है। क्यूट क्यूट से वाइन होते हैं इस कारण से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट टाइम। Bye bye.